नमस्कार, मैं shambhu कुमार सिंह और आप देख रहे हैं National Dastak. मेरी कोशिश होती है कि इस देश के जो बहुसंख्यक आबादी है, इस देश में जो खराब चीजें हो रही है, जो शोषण हो रहा है, उसके खिलाफ दिन भर की जो बड़ी खबरें होती है उस पर मेरी नजर होती है और वो मैं लेकर आता हूं। आज एससी, एसटी, ओबीसी और माइनॉरिटी, जब मैं माइनॉरिटी कहता हूं तो 90% मुसलमान ओबीसी कैटेगरी में आते हैं, सिख आते हैं, क्रिश्चियन आते हैं शेड्यूल ट्राइब में, उनके अधिकारों का हनन लगातार जारी है। आज सुबह सुबह सुप्रीम कोर्ट में हलाफनामा देकर केंद्र सरकार यानी मोदी जी की सरकार ने कहा कि हम जाति की जनगणना नहीं कराएंगे। अब सोचिए इससे आपको क्या फायदा होगा, क्या नुकसान होगा। एक मिनट का समय लगेगा और बता दूंगा, कोई टीवी अखबार इस खबर को नहीं दिखाएगा। जहां रवीश कुमार संपादक है, जिस एनडीटीवी को आप खूब देखते हैं, उसने सिर्फ इतना चलाया कि जातीय जनगणना नहीं होगी। क्या नफा है क्या नुकसान है ये नहीं बताएगा, न तो आपको अभिसार शर्मा बताएगा, न आपको अजीत अंजुम बताएंगे। ये सिर्फ आपको कोई एससी, एसटी, ओबीसी और माइनॉरिटी बहुजन समाज का कोई चैनल या पत्रकार ही बताएगा या कोई दिलीप मंडल ही बताएगा। जाति जनगणना से यह होगी कि किसने किसकी संख्या कितनी है और कौन कितना मलाईदार पदों पर बैठा हुआ है। मान लीजिए आपके घर में 50 लोग और आपको 5 रोटी मिला और मेरे घर में 2 लोग हैं और मुझे 50 रोटी मिला, तो भूखा कौन रहेगा? 50 रोटी भले आपको मिला लेकिन आपके घर में 50 लोग थे, और मुझे 40 रोटी मिला लेकिन मेरे घर में 2 ही लोग थे, तो मेरे 2 लोगों को 20-20 रोटी मिला, आपके घर में 50 लोग थे तो आपको एक-एक रोटी मिला। इसीलिए जाति जनगणना जरूरी है ताकि जो 50 लोग हैं उसको कम से कम 80 रोटी मिले, कम से कम 90 रोटी मिले, और जो 2 परिवार का घर है उसको कम से कम 4 रोटी मिले। ये सीधा फॉर्मूला है। अब किसको प्रॉब्लम है? इस देश के उन तमाम लोगों को प्रॉब्लम है जिनकी संख्या 5% है और जिनका ओवर रिप्रेजेंटेटिव है, और ये गिनती जब पता चल जाती तो आपको बता दिया था। दूसरा इससे फायदा होता कि ओबीसी जनगणना से कि इस देश में 60% से ज्यादा ओबीसी की आबादी है, उनको 27% रिजर्वेशन नहीं मिला। इसको लेकर मायावती सबसे पहला ट्वीट करती हैं और उन्होंने साफ कहा है कि ओबीसी की गिनती नहीं कराना देश विरोधी है, राष्ट्र विरोधी है और ओबीसी के लोगों को इसका बदला लेना चाहिए। अब बदला किससे लेंगे आपको पता है, बीजेपी की सरकार है केंद्र में, बीजेपी का काम है। उसी सुप्रीम कोर्ट से एक दूसरी और सबसे बड़ी खबर आ रही है, Sudama quota, economic weaker section, आर्थिक आधार पर आरक्षण को मंजूरी मिल गई है। सोचिए जिस ओबीसी के लिए 20 साल तक अरंगा लगा, मराठा को नहीं मिला, जाटों को नहीं मिला, पटेलों को नहीं मिला, गुर्जरों को आरक्षण नहीं मिला, उस कोर्ट ने इकोनॉमिक वीकर सेक्शन, आपको पता है गरीबी रेखा का क्या तय किया गया है, आर्थिक आधार पर जो आरक्षण है, छियासठ हजार रुपया महीना कमाने वाला ब्राह्मण क्षत्रिय गरीब है और साठ हजार रुपया कमाने वाला पिछड़ी जाति का आदमी अमीर है। ये है इस देश की सरकार और ऐसे चल रहा है सिस्टम। डॉक्टर सोनू भारद्वाज लिखते हैं, हाँ कमला हैरिस पर जरूर आऊंगा। आज भारत के प्रधानमंत्री की कुर्सी का बहुत बड़ा अपमान हुआ है। मैं मोदी जी की बात नहीं कर रहा हूं, भारत के प्रधानमंत्री के पद का सोचिए। मोदी जी गए अमेरिका, एक के बाद एक, एक के बाद एक, एक के बाद एक ट्वीट कर रहे कमला हैरिस के साथ। कमला हैरिस ने अब तक एक ट्वीट नहीं किया है अपने ऑफिशियल आईडी से, अपने ऑफिशियल ट्विटर अकाउंट से। सोचिए हमारे देश की साख को किस तरह से बट्टा लग रहा है। आखिर प्रधानमंत्री को क्या जरूरत थी नमस्ते ट्रंप करने की? क्या कमला हैरिस ये नहीं भूल पाई हैं? और सोचिए कि भारत की साख को कितना धक्का लगा है, लेकिन यहाँ की मीडिया किस तरह से प्रचारित कर रही है। और अंजना ओम कश्यप ने खुद पोल खोल दिया, वहां जो लोग लाए गए हैं इवेंट मैनेजमेंट, वो पैसे पर लाए गए हैं। वहां के अखबारों में मोदी जी की कोई खबर नहीं है, लेकिन यहाँ चूंकि 21 लाख करोड़ की खबर दबानी है तो मीडिया आपको दिखाएगा। तो नीट पीजी में ओबीसी को आरक्षण मिलने में 20 साल लग गए, लेकिन ईडब्ल्यूएस को सुप्रीम कोर्ट के जज ने तुरंत आरक्षण दे दिया। यही है जातिवाद। और इसी को दिलीप मंडल आगे बढ़ाते हैं। सुप्रीम कोर्ट के दो ब्राह्मण जज चंद्रचूड़ और नागारत्ना ने आज नीट में ईबीएस यानी सवर्ण दरिद्र आरक्षण दिए जाने का फैसला किया। दोनों के डैडी अलग-अलग समय में सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस थे, बस और क्या, यही बताने के लिए ट्वीट कर दिया। ये है आपके बहुजन समाज का सबसे बड़ा पत्रकार। आप चाहें तो इनको फॉलो कर सकते हैं, और अगर आप फॉलो नहीं करेंगे तो यकीन मानिए आपको कुछ भी मिलने वाला नहीं है। तो ये सबसे बड़ी खबर थी। और सोचिए, हाँ तो मिनिस्टर राजनाथ सिंह ठाकुर तो अपने बारे में सीना तान कर कहते हैं कि प्राण जाए पर वचन न जाए, हो गई ठकुराई। आपने 2018 में राजनाथ सिंह ने कहा था कि ओबीसी की गिनती होगी, अब ओबीसी की गिनती नहीं होगी। तो ये सबसे बड़ा सवाल था। और आज लास्ट में बताऊंगा, सत्य शोधक समाज की आज स्थापना हुई थी राष्ट्रपति फुले ने 200 साल पहले। सोचिए आपके पूर्वज कब से लड़ रहे हैं और आप कर्मकांड में फंसे हुए हैं। बुद्ध 2500 साल पहले लड़ रहे थे, आपने उनकी बात नहीं मानी। उसके बाद गुरु नानक साहब लड़े, उसके बाद रविदास महाराज लड़े, उसके बाद कबीर साहब लड़े, उसके बाद फूले साहब 200 साल पहले सत्यशोधक समाज लिख के गए, उसके बाद डॉक्टर अंबेडकर लड़े, साहू जी महाराज लड़े, शिवाजी लड़े, मान्यवर कांशीराम लड़े, आज लालू लड़ रहे हैं, मुलायम लड़ रहे हैं, मायावती जी लड़ रही हैं, शिबू सोरेन लड़ रहे हैं, लेकिन आप नहीं समझेंगे। सोचिए, आरएसएस से पहले 200 साल पहले सत्यशोधक समाज की स्थापना हुई। आप गुलामगिरी नहीं पढ़े तो आपका समाज कैसे बदलेगा? इसलिए ज्योतिबा फुले ने कहा था, फातिमा शेख, माता फातिमा शेख और माता सावित्रीबाई फुले ने स्कूल शुरू किया था आपके लिए और कहा था कि विद्या बिन गति गई, गति बिन मति गई, मति बिन व्यापार गया, व्यापार बिना तुम शूद्र कहलाए। और 200 साल बाद भी आप नहीं समझे, उन्हीं को दूध पिलाते रहे जो सांप आपको डसता है। जब तक आप कर्मकांड मनुवाद से बाहर नहीं आएंगे आपकी यही स्थिति रहेगी। और इसीलिए मायावती जी ने कहा है कि जाति जनगणना न कराना सबसे बड़ा अपराध है, राष्ट्रद्रोह है। केंद्र सरकार द्वारा माननीय सुप्रीम कोर्ट में हलफनामा दाखिल करके पिछड़े वर्गों की जातीय जनगणना कराने से साफ तौर पर इनकार कर देना यह अति गंभीर एवं अति चिंतनीय, जो भाजपा के चुनावी स्वार्थ की ओबीसी राजनीति का पर्दाफाश एवं इनकी कथनी एवं करनी में अंतर को उजागर करता है। सजगता जरूरी। एससी एसटी की तरह ही ओबीसी वर्ग की भी जातीय जनगणना कराने की मांग पूरे देश में काफी जोर पकड़ चुकी है, लेकिन केंद्र का इससे साफ इनकार पूरे समाज को उसी प्रकार से दुखी एवं उसके भविष्य को आघात पहुंचाने वाला है, जैसे नौकरियों में इनके बैकलॉग न भरने से लगातार हो रहा है। तो बीएसपी सुप्रीमो मायावती ने बड़ा बयान दिया है जो मैं आपको बता रहा हूं। और अब कुछ और बड़ी खबरें। पहली बार ऐसा हुआ है जब भारत के प्रधानमंत्री को रेड कारपेट स्वागत नहीं मिला अमेरिका में। सोचिए कितना बड़ा अपमान है। और आज सोशल मीडिया पर अमेरिका ने म्यूजियम बना दिया, 6 लाख लोग उसके कोरोना में मरे, म्यूजियम बना दिया गया। और आपके देश में लाखों लोग मरे और उनकी कोई बात करने वाला नहीं है, उनको लाश नदी में बहा दिया गया, दफना दिया गया। तो ये है जातिवाद का सबसे बड़ा असर जो मैं आपको बता रहा था। और केंद्र सरकार द्वारा माननीय सुप्रीम कोर्ट में अब साफ-साफ कह दिया गया है कि पिछड़ी जाति का जनगणना नहीं होगा। इसको लेकर भी लगातार लोग ट्वीट कर रहे हैं। और ये देखिए, जातिवाद मनुवाद कैसे काम करता हमारे लोग कब समझेंगे। अच्छा किया समझ में आया, तुम हिंदू नहीं दलित हो। दुल्हा, दलित दूल्हे की बारात रोकी एवं राम मंदिर में जाने से रोका। इंदौर की खबर है, पता नहीं हमारे लोग कब सुधरेंगे, कब मंदिर जाना छोड़ेंगे। और सोचिए, जाम्बिया जैसे छोटे देश के राष्ट्रपति के साथ मुलाकात के बाद बीपी कमला हैरिस ने उसे ट्वीट करती हैं, बोरिस से मिली वो भी लिखी, लेकिन उन्होंने पीएम का अब तक ट्वीट नहीं किया है। और ये देखिए, अमेरिका में सबसे बड़ा प्रदर्शन चल रहा है। अमेरिका में साहब के जोरदार स्वागत की कोई गोदी मीडिया नहीं दिखाता। हिटलर से तुलना करके भारतीय मूल के लोग अमीर मोदी का विरोध कर रहे हैं। और आज दिल्ली में कोर्ट में, कोर्ट में 40 राउंड फायरिंग हुई है। दिल्ली पुलिस अमित शाह के अंतर्गत आती है। आप सोच सकते हैं कि कानून व्यवस्था का क्या हाल है। और एक बहुजन बेटी को छत से मार दिया गया है। ये उत्तर प्रदेश के रामराज की कहानी है, जहां छत से फेंक दिया गया। हाँ, मैंने रेप किया, दसवीं मंजिल से फेंक दिया, ये इस तरह की खबरें हैं, लेकिन कार्रवाई नहीं होती है। तो आप सोच सकते हैं कि आपको, आपके साथ किस तरह का हाशिए का व्यवहार किया जा रहा है। और इसलिए मैं बार-बार कहता हूं कि सोशल मीडिया ही सच्चा मीडिया है, सोशल मीडिया ही सच, और पब्लिक की समस्या ही जुदा है। कागज़ देखे, लाइट देखी, बैग देखा, ताला देखा, ये नहीं देखा कि दिखाने वाला अपना नया एरोप्लेन दिखा रहा था। भरोसा नहीं होता तो गूगल करो। तो ये आज की सबसे बड़ी खबरें थी जो मैं आपको लेकर आया। और बहुजन समाज के लिए सबसे बड़ी खबर है कि जाति जनगणना नहीं होगी, केंद्र सरकार ने कह दिया है, मोदी जी की सरकार ने कह दिया है। आप माथा पीटते रहिए। इकोनॉमिक वीकर सेक्शन छियासठ हजार रुपये महीना का कमाने वाला जो सवर्ण है वो गरीब कहलाएगा, उसको आरक्षण मिलेगा। आपकी जातीय जनगणना नहीं होगी। आप सोच लीजिए कि आपका क्या होने वाला है। आप तभी तक हिंदू हैं जब तक मुसलमानों से हमला करवाना है, जब आपका वोट लेना है, उसके बाद आप शूद्र हैं, अछूत हैं। आपको तय करना है कि आपको देश के सत्ता में भागीदारी चाहिए, मीडिया, ब्यूरोक्रेसी, जुडिशियरी, बिजनेस में भागीदारी चाहिए, कॉलेज यूनिवर्सिटी में भागीदारी चाहिए, या सब्जी ठेला चलाना है, गटर साफ करना है, जो हमारे बाप दादा अब तक करते आ रहे हैं। आपको तय करना है, आने वाली नस्लों की लड़ाई है, बाबा साहब के संवैधानिक तरीके से इस देश को बचाना है, इस देश को मजबूत करना है और जो अपना हक अधिकार है उसको भी लेना है। मैं फिर कह रहा हूँ, इस देश का S C, S T, O B C, minority जिस दिन संवैधानिक तरीके से एक साथ खड़ा होना सीख गया, उसके अधिकार मिल जाएंगे। आप लोग की क्या प्रतिक्रिया, अपनी प्रतिक्रिया जरूर दीजिए। शुक्रिया।
नेशनल दस्तक की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो नेशनल दस्तक को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। नेशनल दस्तक को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।